हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। आज की वीडियो में हम लोग करने वाले हैं class 10th math की बुक का प्रश्नावली 2.2 exercise 2.2 ncert की बुक है, ये हिंदी मीडियम है। आ, तो हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों स्टूडेंट्स के लिए, दोनों बोर्ड के स्टूडेंट्स के लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होगी। तो आप लोग सभी इस वीडियो को पूरा देखिएगा और देखने के बाद अगर कहीं पे कोई डाउट रह जाता है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर जो क्वेश्चन है हमारा वह है निम्न द्विघात बहुपदों के शून्यक ज्ञात कीजिए। यहाँ पर आपको क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल दिया गया है, ठीक है, और क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का आपको शून्यक यानी कि ज़ीरोज़ निकालना है और ज़ीरोज़ और कॉफिशिएंट यानी कि शून्यक और जो गुणांक हैं इसके बीच के संबंध की सत्यता की जांच करनी है, यानी कि वेरीफाई करना आपको relationship between the zeros and coefficient, zeros और कॉफिशिएंट यानी शून्यक और गुणांकों के बीच के संबंध के सत्यता की जांच करनी है। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन दिया गया। देखिए इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स के पास ये होगा और उनके लिए ये क्वेश्चन है, find the zeros of the following quadratic polynomial and verify the relationship between zeros and coefficient, ठीक है। यानी कि आपको क्या कह रहा है कि जीरोस निकालो इस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का और इसके बाद आपको वेरीफाई करना है relationship between zeros and coefficient, ठीक है। तो क्वेश्चन वही है सारा का सारा, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले जो आपका क्वेश्चन दिया गया x square minus two x minus eight, आपको क्या करना है, इसका आपको शून्यक निकालना है, जीरोज़ निकालना है और जीरोज़ निकालने के बाद आपको वेरीफाई करना है रिलेशन को। तो चलिए देखते हैं कैसे करेंगे इसको। देखो इसका हम लोगों को क्या निकालना है, ज़ीरोज़ निकालना है, ठीक है। तो आप क्या कीजिएगा, इस पॉलिनोमियल को बराबर कर दीजिएगा ज़ीरो के। आपने नाइन्थ में निकाला होगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा जल्दी बताऊंगा ताकि ये चीज़ जो है वो इसमें आपका ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट हो, ठीक है। आपने अगर नहीं देखा है तो क्लास नाइन्थ के पॉलिनोमियल चैप्टर की जो वीडियोज़ है वो आप जाके देख लीजिए, उसमें आपको अच्छे से समझाया मैंने। X square minus two x minus eight बराबर ज़ीरो कर दिया, ये पॉलिनोमियल दिया हुआ था, इसको बराबर ज़ीरो करना है, ठीक है। अब करना क्या है, तो इसको फैक्टराइज जैसे आप करते थे वैसे करना है। कैसे करते थे, तो यहाँ पर जो लास्ट में दिया गया है यह क्या है, माइनस आठ, और इसके पहले क्या लगा हुआ है, इसके पहले लगा हुआ है वन, है ना, यहाँ पर कुछ नहीं मतलब वन है। तो माइनस आठ को वन से करेंगे तो कितना होगा, माइनस आठ होगा, ठीक है। तो आपको देखना क्या होगा कि माइनस आठ गुने एक मतलब माइनस आठ आ रहा है, तो माइनस आठ हमें क्या करना होगा कि कोई दो नंबर ऐसे तलाश करने होंगे, कोई दो नंबर ऐसा चूज़ करना होगा, ठीक है, जिसको गुना करें तो माइनस आठ आए और उसी को, उसी दो नंबर को जोड़ूं तो ये बीच वाला जो है ना माइनस टू ये आ जाए, ठीक है। गुना करने पर माइनस आठ आता हो और जोड़ने के बाद माइनस टू आता हो, ठीक है।
तो आप देखेंगे कि इसको अगर हम चार रखें यहाँ पर और दो रखें तो चार दूनी आठ तो हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर एक माइनस लगा हुआ है, तो आपको क्या करना होगा, किसी एक में माइनस लगाना होगा, ठीक है। लेकिन ये देखिए कि अगर हम इसमें माइनस लगाते हैं, यहाँ चार रखते हैं, यहाँ दो माइनस में रखते हैं, चार माइनस दो तो दो हो जाएगा, लेकिन यहाँ माइनस दो है, इसलिए हमें क्या करना होगा, माइनस चार लगाना होगा। यानी कि माइनस चार को जब दो से गुना करेंगे माइनस आठ तो हो जाएगा, और माइनस चार में जब दो जोड़ेंगे तो माइनस दो भी हो जाएगा। तो हम लोग करेंगे क्या, यहाँ माइनस टू एक्स है तो माइनस टू एक्स को लिखेंगे माइनस चार एक्स प्लस टू एक्स, या फिर इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो two x minus four x, दोनों तरीके से आप यूज़ कर सकते हो, बट आपको रखना है चार, यानी कि माइनस चार और टू ही रखना है, और टू को प्लस में रखना है और फोर को माइनस में रखना है, बस ये आपको ध्यान रखना होगा, ठीक है। तो चलो इसको हम लोग क्या करते हैं, एक्स स्क्वायर और यहाँ पर क्या रखना है आपको, माइनस में फोर एक्स और प्लस में टू एक्स, तो यहाँ पर आप कर दीजिए माइनस में फोर एक्स और प्लस में टू एक्स माइनस एट बराबर ज़ीरो कर दिया। अब यहाँ पर देखो बच्चों, यहाँ पर दो ग्रुप बन गया है, एक ग्रुप आपका ये बना हुआ है और एक ग्रुप आपका ये बना हुआ है। अब यहाँ पर बच्चे कॉमन लेने में थोड़ा सा कन्फ्यूज़न होती है बच्चों को, तो वो भी मैं आपकी कन्फ्यूज़न को दूर कर देता हूँ। देखो x square minus four x, पहले इसको हम देखते हैं इसमें कौन सा कॉमन लेंगे। तो देखो एक्स स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर का मतलब क्या हो गया, एक्स स्क्वायर का मतलब हो गया एक्स गुने एक्स, और फोर एक्स का मतलब क्या हो गया, फोर एक्स का मतलब हो गया, आप ये भी कर सकते हो कि टू इंटू टू करके भी लिख सकते हो, ठीक है, two into two into x. अगर ये आपको कन्फ्यूजन हो ना तो आप ऐसे कर दीजिएगा, फोर का वो वाला लगा लीजिएगा ऐसे, दो दूनी चार, अभाज्य गुणन खंडन यानी कि प्राइम फैक्टराइजेशन करते वैसे, तो फोर का हो जाएगा two into two into x, ठीक है। अब इसमें देखो मिल कौन सा रहा है, कॉमन कौन सा आ रहा है, उभयनिष्ठ कौन है, तो देखो एक्स यहाँ भी है यहाँ भी है, ठीक है, और तो कुछ है नहीं, तो यानी कि x को आपको कॉमन लेना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग ले लेंगे x कॉमन, ठीक है। अच्छा अब देखिए x स्क्वायर लाने के लिए हमें क्या करना होगा, x की ज़रूरत होगी, x तो हमने लिख दिया है तो एक x और लिखेंगे यहाँ पर, उसका ये वाला साइन आपको लगा देना है, ठीक है। उसका फोर एक्स, तो फोर एक्स के लिए देखिए क्या ज़रूरत पड़ रहा है हमें, x तो मैंने लिख ही दिया है पहले ही ब्रैकेट के बाहर, दो गुने दो यानी कि चार की आपको और आवश्यकता है, तो चार यहाँ पर लिख दीजिए, तो x माइनस फोर हो गया। अब इसमें देखो टू एक्स माइनस एट है, क्या है, टू एक्स माइनस एट, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखो टू एक्स को लिख सकते हैं हम लोग टू इंटू एक्स, और एट को लिख सकते हैं two into two into two लिख सकते हैं ना। तो अब देखो यहाँ पर दो कॉमन आ रहा है, ठीक है, और तो कोई चीज़ कॉमन नहीं आ रही है, तो हम लोग दो कॉमन ले लेंगे, ठीक है। तो प्लस टू कॉमन ले लिया। अब टू एक्स में देखो किस चीज़ की कमी हो रही है, एक्स की, तो यहाँ एक्स लिख देंगे।
और यहाँ देखो एट के लिए तो टू इंटू फोर छूट रहा था हमारा, तो टू इंटू फोर मतलब फोर हो गया, तो हमें क्या करना है, माइनस फोर लगा देना है और बराबर में ज़ीरो कर देना है, ठीक है। ये चीज़ हो गई, यहाँ तक क्लियर हो गया। अब देखो फिर से दो ग्रुप बन रहा है, x into x minus four और two into x minus four, यानी कि x माइनस फोर एक्स से भी मल्टीप्लाई हो रहा है और x माइनस फोर टू से भी मल्टीप्लाई हो रहा है, तो x माइनस फोर हम कॉमन ले लेंगे, ठीक है। तो बचेगा क्या, x और प्लस टू बराबर ज़ीरो। अब यहाँ पर ये चीज़ आ गई, इसके बाद क्या करेंगे, तो देखो इसके बाद हम लिखेंगे कि जब, क्या लिखेंगे, जब, इंग्लिश में लिखिएगा आप when, when x minus four बराबर ज़ीरो तो x बराबर हो जाएगा फोर। अब कहेंगे ये कैसे आप कर दिए, तो देखो यहाँ पर इसको भी सीख लो कि अगर हमारे पास रहता है टू इंटू एक्स बराबर फोर, तो हम क्या करते हैं, इस टू को हम इधर लेके आते हैं डिवाइड में। वैसे ही अगर हमारे पास रहा है टू इंटू एक्स बराबर ज़ीरो, तो यहाँ पर जो टू है ना इसको हम नीचे लेके आएंगे तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, ज़ीरो बाई टू हो जाएगा, है ना, ज़ीरो बट्टा टू। तो वैसे ही यहाँ पर हमारा दिया हुआ है एक्स माइनस फोर, देखो यहाँ पर दिया हुआ है क्या, x minus four into x plus two बराबर ज़ीरो, ये दिया हुआ है। तो हम क्या कर रहे हैं कि इस वाले पार्ट को हम इधर लेके आएंगे, तो x माइनस फोर तो इधर बच जाएगा और इधर क्या हो जाएगा zero by x plus two. तो ज़ीरो में किसी नंबर से डिवाइड करेंगे तो ज़ीरो ही आएगा, तो क्या बन गया x माइनस फोर बराबर ज़ीरो, है ना। तो इस चीज़ को मैंने लिखा और देखो यहाँ पर x माइनस फोर बराबर ज़ीरो, ये चीज़ मैं स्किप कर रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि ये चीज़ करने की कोई आवश्यकता नहीं है। x माइनस फोर बराबर ज़ीरो कर दिया। दूसरे केस में हम क्या करेंगे, इसको हम इधर लेके आ जाएंगे तो बचे क्या x प्लस टू बराबर ज़ीरो। तो यहाँ पर लिखेंगे, फिर लिखेंगे जब x माइन प्लस टू बराबर ज़ीरो तो x बराबर हो जाएगा प्लस टू इधर आएगा तो माइनस टू हो जाएगा। तो देखो एक वैल्यू हमें चार आई, एक वैल्यू हमें माइनस फोर आई, ठीक है। देखो पहले क्वेश्चन मैंने इतना डिटेल बता दिया क्योंकि आपको ये अगर नहीं पता होगा तो बहुत आगे आपको दिक्कत होगी, इसलिए मैंने बता दिया है। बट आगे जो क्वेश्चन होगा वो मैं जल्दी जल्दी बनाऊंगा, ठीक है। अब देखो तो दो वैल्यू आ गई, इसको आप मान लो अल्फा, इसको मान लो बीटा, ठीक है। अब हमें वेरीफाई करना है, ठीक है, जांच करना है। तो क्या करेंगे हम लोग, देखो अल्फा प्लस बीटा निकालो, शून्यकों का योग निकालो, क्या होता है, तो यहाँ देखो अल्फा हमारे पास फोर है और बीटा हमारे पास माइनस टू है, तो प्लस माइनस टू करा तो कितना हो गया चार प्लस माइनस माइनस टू यानी कि टू आ गया, ठीक। लेकिन अल्फा प्लस बीटा का जो आपके पास फॉर्मूला है माइनस बी बटा ए, उसको करेंगे तो माइनस बी बटा ए कितना होगा, देखो यहाँ पर इस चीज़ को आप मिलाओ, ये जो आपने लिखा है ना यहाँ पर इसको मिलाना है आपको किससे, a x square plus b x plus c, है ना, इससे मिलाना आपको। तो एक्स स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर के साथ क्या लगा हुआ है, कुछ नहीं, मतलब वन, तो ए की वैल्यू वन हो गई। बी एक्स, तो बी एक्स में एक्स आपका देखो एक्स यहाँ है तो बी की जगह कौन ले लिया, माइनस टू।
और सी की जगह क्या ले लिया, माइनस एट, ठीक है। तो इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। अब उसी को हम लोग यहाँ पर रखेंगे, तो देखो माइनस बी कितना है, माइनस तो आपको रखना ही है, बी कितना है आपके पास, तो माइनस दो है, तो माइनस तो पहले ये वाला माइनस और बी के साथ जो माइनस है वो आपको लगाना है। और ए, ए कितना है आपका, तो ए आपका वन है, तो यहाँ पर वन लिख दीजिए। देखो माइनस माइनस प्लस, तो प्लस टू बाई वन यानी कि टू आया। देखो ये भी और ये दोनों बराबर आ गया, ठीक। अब इसके बाद अल्फा इंटू बीटा निकालो, अल्फा इंटू बीटा निकालो, तो अल्फा आपके पास कितना है फोर, बीटा कितना है माइनस टू, तो फोर इंटू माइनस टू, तो फोर टू ज़ा एट यानी कि माइनस एट आ गया, ठीक है ना। अब इसके बाद अल्फा इंटू बीटा आपको निकालना है फॉर्मूले से, जो कि आपको पता है सी बटा ए होता है, ठीक है। अगर नहीं पता है तो याद रखिएगा, alpha plus beta minus B by A और alpha into beta C by A. तो सी कितना है आपके पास, देखो यहाँ सी कितना है, यहाँ पर माइनस आठ है, तो यहाँ लिख दीजिए माइनस आठ बटा ए कितना है आपके पास, तो ए आपके पास है वन, तो यहाँ पर वन रख दो, तो कितना हो जाएगा आठ बट्टा एक यानी कि आठ हो गया माइनस। तो देखो ये भी आपका माइनस आठ, ये भी आपका माइनस आठ, तो दोनों में आपका सेम रिजल्ट आया। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं जांच पूरा हो गया, या फिर जांचा गया, या फिर आप लिख सकते हैं वेरीफाइड। आप यहाँ पर लिख दीजिए इंग्लिश में वेरीफाइड, ठीक है। बात खत्म हो गई, यहाँ तक आपका क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अब मैं इसको थोड़ा स्पीड बनाऊंगा, ठीक है, तो ध्यान से देखिएगा। देखो दूसरा क्वेश्चन आपका जो है ना वो दिया हुआ है four S square minus four S plus one, ठीक। तो यहाँ पर इसको इससे गुना करोगे तो फोर आएगा, और फोर को हम लिख सकते हैं दो दूनी चार, चूंकि प्लस में है तो हम यहाँ पर लिखेंगे two S minus two S plus one, sorry इसको जीरो के बराबर कर दीजिए पहले। अब यहाँ पर देखो तो दो कॉमन, टू एस कॉमन आ रहा है, टू एस कॉमन आ गया यहाँ पर, तो क्या हो जाएगा आपका टू एस माइनस वन, और यहाँ पर माइनस, यहाँ पर कोई कॉमन नहीं आ रहा तो माइनस वन कॉमन ले लेंगे, तो ये भी हो जाएगा टू एस माइनस, यहाँ पहले से लिखा हुआ है तो माइनस लगाएंगे, माइनस माइनस प्लस हो गया, तो यहाँ पर आ जाएगा वन बराबर जीरो। अब ये हो गया हमारा two S minus one into two S minus one बराबर जीरो, ठीक है। तो यहाँ पर लिखेंगे जब टू एस माइनस वन बराबर जीरो तो एस बराबर हो जाएगा वन बाई टू। देखो टू एस माइनस वन फिर भी वही है, दोनों में तो बराबर है, यानी कि हमारे पास जो दो जीरो आ गया, एस की वैल्यू क्या आ गई वन बाई टू, और फिर हमें वन बाई टू आएगा। नहीं तो एक बार कर ही लीजिए, देखो इसको किया था अब इसको करोगे तो सेम चीज़ आपका आएगा, एस बराबर आ जाएगा वन बाई टू। तो ये आपका अल्फा हो गया, ये आपका बीटा हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर अल्फा प्लस बीटा निकालो, तो अल्फा प्लस बीटा निकालोगे तो क्या हो जाएगा one by two plus one by two, two two का एलसीएम टू हो जाएगा, ठीक है। नीचे में बराबर है तो ऊपर वाले को बस जोड़ देना है, वन प्लस वन कर दीजिए यानी कि टू बाई टू कर दीजिए, यानी कि टू टू कैंसिल, यानी कि वन आ गया, ठीक है। और जब alpha into alpha plus beta फॉर्मूले से निकालोगे फॉर्मूले से निकालोगे तो क्या हो जाएगा, माइनस बी बट्टा ए, यानी कि माइनस बी। तो यहाँ पर देखो बी कौन है आपका, यहाँ पर बी है आपका फोर, माइनस फोर, ठीक है। तो ये हो जाएगा माइनस माइनस फोर बट्टा ए, ए कितना है आपका, यहाँ पर देखो ए आपका फोर है, ठीक है, तो फोर हो गया, तो क्या बन जाएगा फोर माइनस माइनस प्लस हो गया, फोर बट्टा फोर यानी कि वन, इधर भी वन इधर भी वन, ठीक है। अब अल्फा इंटू बीटा निकालो, समझ में आ रहा है ना, अल्फा इंटू बीटा निकालो, अल्फा इंटू बीटा निकालोगे तो क्या हो जाएगा one by two into one by two, तो ये हो जाएगा वन बाई फोर। बट आप अगर फॉर्मूले का इस्तेमाल करोगे तो ये हो जाएगा सी बटा ए। तो सी कितना है आपके पास, देखिए यहाँ पर सी, सी आपका है वन और ए है आपका फोर, ठीक है, तो वन बाई फोर, तो ये भी देखो one by four one by four आ गया, तो यहाँ पर लिख दीजिए वेरीफाइड, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तीसरा क्वेश्चन को आपको कैसे करना है, six x square minus three x minus seven x दिया हुआ है, तो इसको क्या करना है आपको कि स्टैंडर्ड फॉर्म जिसका है a x square plus b x plus c के फॉर्म पे इस पहले सेट कर लेना है, यानी कि इसका जो एक्स का पावर है ना वो घटते क्रम में आपको लिखना है डिसेंडिंग ऑर्डर में। तो six x square minus seven x और माइनस थ्री कर लेना, ठीक है। अब इसका जीरोज निकालना है, तो क्या करेंगे, बराबर जीरो करेंगे, ठीक है, जीरोज करेंगे तो क्या हो जाएगा सिक्स एक्स स्क्वायर, देखो छः त्रिक अट्ठारह होता है और नौ दूनी अट्ठारह होता है, तो हम क्या लेंगे माइनस नौ x plus two x minus three बराबर जीरो, नौ दूनी अट्ठारह है ना, यानी कि माइनस नौ को दो से गुना करेंगे तो अट्ठारह हो जाएगा, माइनस अट्ठारह, और माइनस नौ में जब दो जोड़ेंगे तो माइनस सात आएगा, हो गया, बीच वाले को स्प्लिट कर दिया। अब इस दोनों में कॉमन आ रहा है आपका तीन एक्स, क्या आ रहा है तीन एक्स कॉमन आ रहा है, ठीक है, तो क्या हो जाएगा टू एक्स है ना माइनस थ्री हो जाएगा, प्लस इसमें कोई कॉमन नहीं आ रहा, वन कॉमन ले लेंगे तो टू एक्स माइनस थ्री हो जाएगा बराबर जीरो। तो ये बन गया आपका टू एक्स माइनस थ्री और ये हो जाएगा आपका तीन एक्स प्लस वन बराबर ज़ीरो, ठीक है। अब यहाँ पर लिखेंगे जब टू एक्स माइनस थ्री बराबर ज़ीरो तो एक्स बराबर हो जाएगा थ्री बाई टू, है ना, थ्री इधर आया और फिर टू इधर, तो थ्री बाई टू हो गया। और यहाँ पर लिखेंगे जब थ्री एक्स प्लस वन बराबर ज़ीरो तो आपका हो जाएगा ये वन इधर आएगा तो माइनस वन और थ्री जो गुना में इधर आएगा तो बट्टे में आ जाएगा, यानी कि एक्स बराबर हो जाएगा माइनस वन बाई थ्री। तो अल्फा प्लस बीटा आपका निकल गया, ये आपका हो गया अल्फा और ये आपका हो गया बीटा। अब आपको अल्फा प्लस बीटा जोड़ना है तो क्या हो जाएगा three by two plus minus one by three, ठीक है ना। तो क्या हो जाएगा यहाँ पर देखो दो तीन का एलसीएम तो छः हो जाएगा, दो से भाग लगाओ छः में कितना होगा तीन आएगा, तो तीन को तीन से गुना करेंगे नौ, प्लस माइनस माइनस करेंगे, तीन दूनी छः होता है, मतलब दो को एक से गुना करेंगे दो आएगा, कितना आ जाएगा यहाँ पर सात बट्टा छः, ठीक है। अब अल्फा प्लस बीटा फॉर्मूले से निकालो तो माइनस बी बट्टा ए होता है। अब माइनस बी तो माइनस तो आपको रखना है क्योंकि फॉर्मूले में माइनस है। अब बी देखो यहाँ पर कौन है, तो यहाँ पर जो बी है आपका वो है माइनस सात, तो आपको रखना है यहाँ पर माइनस सात बटा ए कितना है आपका, तो ए आपका है छः, ठीक है, तो छः रख दिया, तो माइनस माइनस प्लस यानी कि सात बट्टा छः। तो देखो आपका दोनों तरीके से सेम आ रहा है रिजल्ट। अब आपको निकालना है अल्फा इंटू बीटा, तो अल्फा इंटू बीटा कितना हो गया, देखो अल्फा आपके पास है तीन बाई दो और बीटा आपके पास है माइनस वन बाई थ्री, तो देखो three by two into minus one by three, तीन तीन कैंसिल हो जाएगा ना, तो ये बचेगा माइनस वन बाई टू। लेकिन अगर अल्फा इंटू बीटा अगर आप निकालते हो इस फॉर्मूले से माइनस सॉरी सी बटा ए से, तो सी कितना है आपके पास, तो सी आपके पास है माइनस थ्री, ठीक है, तो माइनस थ्री लिखो। ए कितना है आपके पास, तो ए आपके पास सिक्स है, तो यहाँ पर सिक्स रखो, ठीक है, तो कितना हो जाएगा वन और टू, तो यहाँ हो जाएगा माइनस वन बाई टू। देखो दोनों तरफ सेम आ गया, वेरीफाइड, ठीक है, जांच लिया गया। चलिए question number four, question number four में क्या है, four u square minus sorry plus eight u, यही क्वेश्चन आपके पास होगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप क्या करोगे, कुछ नहीं करना ज़्यादा, यहाँ से फोर यू कॉमन ले लोगे, ठीक है, तो फोर यू जब कॉमन लोगे तो क्या बन जाएगा ये यू प्लस टू, है ना। देखो फोर यू में फोर यू स्क्वायर में फोर यू कॉमन ले लिया तो यू आ गया, और एट यू में फोर यू कॉमन निकाल लिया तो फोर यू को टू से गुना करेंगे एट यू आ जाएगा, ठीक है। इसको जीरो के बराबर करना है। अब जब इसको फोर यू को इधर लेके आओगे, जब फोर यू बराबर ज़ीरो तो आपके पास यू की वैल्यू आ जाएगी ज़ीरो बाई फोर यानी कि ज़ीरो, और जब यू प्लस टू बराबर ज़ीरो करेंगे तो यू बराबर हो जाएगा माइनस टू। तो आपके पास क्या आ गया, अल्फा बराबर आ गया ज़ीरो और बीटा बराबर हो गया माइनस टू, ठीक है ना, अल्फा बीटा निकल गया। अब यहाँ पर करना है आपको अल्फा प्लस बीटा निकालना है, तो ये हो जाएगा ज़ीरो प्लस माइनस टू, तो ये हो जाएगा ज़ीरो माइनस टू यानी कि माइनस टू, ठीक है। और जो फॉर्मूले से निकालो, माइनस बी बट्टा ए होता है, तो माइनस बी कितना है आपका, तो यहाँ पर बी कैसे देखोगे, देखो ये जो आपका दिया हुआ था ना, इसमें देखो आप इसको लिख सकते हो ऐसे a x square plus b x plus c बराबर ज़ीरो। तो ये जो आपका फोर यू स्क्वायर है ना, तो यू स्क्वायर मतलब एक्स स्क्वायर हो गया यहाँ पर, तो उसके साथ फोर लगा हुआ है, तो ए आपका फोर हो गया, ठीक है, यहाँ पर लिख लो ए बराबर फोर हो गया। बी एक्स तो बी यू यहाँ पर समझो, ठीक है, तो बी बराबर आपका आठ हो गया, बट सी वाला तो कोई टर्म दिया ही नहीं हुआ है, तो सी बराबर आपका ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है, बस इसको ध्यान रखना है। तो माइनस बी कितना आपका आठ, तो आठ बट्टा ए कितना है तो फोर, तो कट जाएगा चार दूनी आठ माइनस दो, देखो दोनों में सेम आ गया, तो ये आपका वेरीफाई हो गया। फिर अल्फा इंटू बीटा निकालो, तो ये हो जाएगा सी बट्टा ए, तो सी बट्टा ए कितना हो जाएगा, सी आपके पास दिया हुआ है जीरो और ए कितना है आपके पास फोर, तो जीरो बट्टा फोर, सॉरी पहले हमने इससे ही निकाल लिया, चलो कोई बात नहीं है, जीरो आ गया। लेकिन अगर अल्फा इंटू बीटा आप अगर गुना करोगे, अल्फा आपके पास जीरो है और बीटा आपके पास माइनस टू है, तो देखो जीरो को जब माइनस टू से गुना करेंगे तो जीरो ही आएगा। इधर भी आपका जीरो आ गया, इधर भी जीरो आ गया, तो आपका जो है ये, ये आपका वेरीफाइड हो गया। ठीक है, समझ में आ गया। इसके बाद आपका जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, उसमें है टी स्क्वायर माइनस फिफ्टीन। ठीक है, टी स्क्वायर माइनस फिफ्टीन हो गया, इसको करना आपको जीरो के बराबर, तो टी स्क्वायर बराबर हो जाएगा फिफ्टीन, तो टी बराबर आपका हो जाएगा, क्या बन जाएगा यहाँ पर, टी बराबर आपका हो जाएगा root under fifteen, plus minus कर दीजिएगा। ठीक है, यानी कि टी की वैल्यू आपके पास हो गई रूट अंडर फिफ्टीन और माइनस रूट अंडर फिफ्टीन। इसको आप दूसरे तरीके से ऐसे भी लिख सकते हो कि टी स्क्वायर माइनस पंद्रह, देखो आपको सिर्फ जीरोज निकालना है, ठीक है, तो उसके लिए आप कुछ भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। टी का स्क्वायर कर दो इसको और इसको कर दो रूट अंडर फिफ्टीन का होल स्क्वायर, ठीक है, पंद्रह को, तो ये आपका A square minus B square के फॉर्मूले पे हो गया है ना। तो क्या बन जाएगा, T minus T minus root under पंद्रह और एक हो जाएगा आपका टी प्लस रूट अंडर पंद्रह बराबर जीरो। तो एक को आपको जीरो के बराबर करना है, तो ये बन जाएगा आपका टी बराबर रूट पंद्रह, और यहाँ से अगर टी प्लस रूट पंद्रह को जीरो के बराबर करेंगे तो टी बराबर हो जाएगा माइनस रूट पंद्रह। तो दोनों तरीके से आप निकाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। आफ्टर ऑल आपके पास अल्फा आ गया, बीटा आ गया, ठीक है, तो अल्फा प्लस बीटा निकालिए, क्या हो जाएगा माइनस बी बाई ए। अब यहाँ पर देखो टी स्क्वायर माइनस फिफ्टीन है ना, तो यहाँ भी वही चीज़ हो गया आपको कि यहाँ पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा, इधर मैं आपको समझा रहा हूँ, टी स्क्वायर माइनस फिफ्टीन दिया गया, ठीक है। इसको जब आप कंपेयर करोगे किससे, A x square plus B x plus C से, तो देखो एक्स स्क्वायर वाला जो टर्म है वो तो यहाँ पर आपका दे दिया, तो ए बराबर आपका हो गया वन। उसके बाद जो बी एक्स है ना, एक्स वाला टर्म आपके पास नहीं है, टी वाला टर्म यहाँ पर नहीं दिया हुआ है, तो बी बराबर आपका हो गया जीरो, और सी जो है ना, सी आपका कितना हो गया माइनस पंद्रह, तो सी बराबर हो गया माइनस पंद्रह, ठीक है। अब यहाँ पे देखो अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस बी बट्टा ए हो गया, तो सॉरी इसको हटाइए, अल्फा प्लस बीटा पहले निकालिए। अल्फा आपके पास कितना है रूट अंडर पंद्रह, बीटा कितना है आपके पास माइनस रूट पंद्रह, तो ये बन जाएगा आपका रूट अंडर पंद्रह माइनस रूट अंडर पंद्रह, कितना आ गया जीरो। अब अल्फा प्लस बीटा आप निकालो फॉर्मूले से, क्या बन जाएगा माइनस बी बट्टा ए, तो माइनस बी कौन है यहाँ पर, तो बी आपका तो जीरो हो गया, तो आपको जीरो रख देना है ऐसे, और बटा ए, ए कितना वन, देखो जीरो बटा एक कितना हो जाएगा जीरो, तो देखो इधर भी जीरो इधर भी जीरो। अब निकालो अल्फा इंटू बीटा, अल्फा कितना है आपके पास रूट पंद्रह, इसको गुना करना है माइनस रूट पंद्रह से, तो क्या बन जाएगा जी, रूट पंद्रह रूट पंद्रह से गुना होकर पंद्रह बन जाएगा और माइनस है तो माइनस लगा दीजिए। लेकिन जब अल्फा इंटू बीटा आप फॉर्मूले से निकालते हो तो सी बट्टा ए है उसका फॉर्मूला, सी कितना है आपके पास, माइनस पंद्रह, देख लो यहाँ सी, और ए कितना है आपके पास वन, तो जब माइनस पंद्रह बट्टा एक होता है तो हम इसको माइनस पंद्रह लिखते हैं। देखो दोनों में सेम आ गया तो लिख दिया यहाँ पर वेरीफाइड। इसके बाद जो आपका छठा क्वेश्चन है, छठा क्वेश्चन आपका three x square minus x minus four बराबर ज़ीरो कर दीजिए। यहाँ आपको फिर फैक्टराइज करना है, चार तिया बारह होता है और छः दूना बारह, यानी कि चार तिया बारह, तो चार में से तीन जाएगा एक बचेगा, तो हम यहाँ लेंगे माइनस चार एक्स, ठीक है, या फिर हम इसको इसको ऐसे भी लिख सकते हैं आ, प्लस तीन एक्स माइनस चार एक्स, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं था, माइनस फोर एक्स भी लिख सकते थे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर हम चलो पहले जैसे लिखा था वैसे लिख दो, माइनस फोर एक्स और plus three x, minus plus minus four x में से थ्री एक्स माइनस क्या माइनस एक्स आ गया, माइनस फोर बराबर जीरो। इसमें देखो कौन कॉमन आ रहा है, तो एक्स कॉमन आ रहा है, है ना, क्या आ रहा है, एक्स कॉमन आ रहा है, ठीक है, तो थ्री एक्स हो गया और यहाँ पर इसके लिए माइनस फोर, ठीक है, यहाँ पर कौन कॉमन आ रहा है, कुछ नहीं आ रहा है, one, three x minus four बराबर ज़ीरो। अब थ्री एक्स माइनस फोर आपका क्या आ गया, कॉमन, तो ये बन जाएगा एक्स प्लस वन बराबर ज़ीरो, ठीक है। तो यहाँ से देखिए थ्री, यहाँ पर लिखिएगा, जब इंग्लिश में लिखिएगा when three x minus four बराबर ज़ीरो, तो थ्री एक्स बराबर हो जाएगा फोर, एक्स बराबर हो जाएगा फोर बट्टा थ्री। लेकिन जब हम करते हैं x प्लस वन को ज़ीरो के बराबर, तो x बराबर हो जाएगा माइनस वन। तो आपके पास अल्फा और बीटा निकल के आ गया, अल्फा बराबर हो गया फोर बाई थ्री और बीटा बराबर हो गया माइनस वन, ठीक है। अब यहाँ पर अल्फा प्लस बीटा निकालो, अल्फा प्लस बीटा तो क्या हो जाएगा four by three plus four by three plus minus one, तो ये हो जाएगा four minus three by three, three one ज़ा थ्री प्लस माइनस माइनस, तो ये हो जाएगा माइनस वन बाई थ्री। लेकिन जब इसको फॉर्मूला पे निकालते हैं अल्फा प्लस बीटा, तो ये होता है माइनस बी बट्टा ए। अब यहाँ पर देखो बी कौन है आपका, तो बी आपका माइनस वन है, तो माइनस तो पहले लगाओगे और बी के साथ माइनस वन है तो माइनस वन लिख दिया, और ए की वैल्यू थ्री है तो ये हो जाएगा कितना, सॉरी यहाँ पर माइनस नहीं होगा, माइनस माइनस प्लस यानी कि एक बट्टा तीन हो गया, ठीक है। अब अल्फा इंटू बीटा निकालिए, अल्फा इंटू बीटा निकालेंगे तो अल्फा आपके पास है फोर बाई थ्री, इसको गुना कीजिए माइनस वन से तो ये हो गया माइनस फोर बाई थ्री। लेकिन जब अल्फा इंटू बीटा फॉर्मूला से निकालोगे माइनस बी सॉरी सी बट्टा ए, तो सी आपके पास कितना है, तो सी आपके पास है माइनस फोर, तो माइनस फोर लिख दो, ए आपके पास कितना है थ्री, तो थ्री लिख दो, देखो माइनस फोर बाई थ्री और माइनस फोर बाई थ्री, तो ये आपका हो गया वेरीफाइड। तो बच्चों आपका जो क्वेश्चन था वो हल हो चुका है। फर्स्ट क्वेश्चन मैंने हल कर दिया है। सेकेंड क्वेश्चन आपका जो है ये मैं आपको अगली वीडियो में समझाऊंगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो में जितना भी मैंने चीज़ आपको समझाया है वो आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अगली वीडियो में हम लोग सेकंड क्वेश्चन को करेंगे। इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ अभी के अभी शेयर कर दीजिए। जितने भी आपके पास व्हाट्सएप ग्रुप में जो भी आपके फ्रेंड्स के नंबर है आप उनको ज़रूर शेयर कीजिए। फेसबुक इंस्टाग्राम अगर चलाते हैं तो फेसबुक पर भी आप अपने सारे ग्रुप्स में, जिस भी ग्रुप में आप शामिल हैं, जिसमें स्टूडेंट हैं, आप उसमें शेयर कीजिए, ठीक है। और आपने अगर मेरे फेसबुक पेज को सब फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर लीजिएगा। यूट्यूब पर अगर आपने वीडियो को सब लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलता हूँ फिर आपसे अगली वीडियो में, तब तक आप सब अपना अपना ध्यान रखिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया।